Hi guys welcome back to my channel my name is Shruti and welcome to Shruti makeover कैसे हैं आप लोग? सो, कल मैंने पहला वीडियो डाला था वेडिंग सीरीज़ का। मैंने आप लोगों को बोला था कि मैं आपसे सिर्फ और सिर्फ अभी शेयर करूँगी वेडिंग सीरीज से रिलेटेड वीडियो कि आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होगा। आपका अगर सलून होगा तो आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होगा। मेकअप आर्टिस्ट है तो भी आपके लिए वीडियो बहुत हेल्पफुल होगा। तो आज मैं आपको बताने वाली हूँ किस तरह से आपको अपनी ब्राइडल का वैक्सिंग करना है एंड कौन सा वैक्स बेस्ट होता है। तो मैं यहाँ पे रीका का बनाना वैक्स यूज़ कर रही हूँ। फ्लेवर है, इसमें बहुत सारे फ्लेवर आते हैं। तो उसके लिए आपको क्या क्या चाहिए? आपको चाहिए वैक्स स्ट्रिप, आपको चाहिए स्पैचुला जिसे बटर नाइफ भी बोलते हैं, आपको चाहिए रिका का प्री वैक्स जेल। मेरे पास आफ्टर भी रिका का था बट वो ख़त्म हो गया है, तो मैंने यहाँ पे पैरासूट का हॉट ऑयल यूज़ किया। आप आफ्टर में इसको भी यूज़ कर सकते हो। सो, ये वाला वैक्स बहुत ही अच्छा है ब्राइडल के लिए, ठंड के मौसम के लिए काफ़ी अच्छा है, ड्राई स्किन को बहुत अच्छे से सूट करेगा। तो मैं आपको एक छोटा सा टिप्स बताना चाहती हूँ जो कि आप इस वेडिंग सीरीज़ में अपने ब्राइडल को कर सकते हो। देखो, अगर आप नया नया पार्लर खोले हुए हो या फिर नया नया सलून अभी चला रहे हो तो आपको बहुत ज़्यादा कन्फ्यूज़न होगी कि हमें ब्राइडल को कब वैक्स के लिए बुलाना चाहिए, कितने दिन पहले बुलाना चाहिए। तो आपको ब्राइडल को कम से कम चार से पाँच दिन पहले बुलाना चाहिए ताकि कोई अगर रिएक्शन भी करे ना तो दो तीन दिन में वो नॉर्मल हो जाए। मैं तो बोलूँगी अगर क्लाइंट की बहुत सेंसिटिव स्किन है तो आप एक हफ्ते पहले ही उनका वैक्सिंग कर दो। एंड वैक्स हीटर में इस तरह से मैंने वैक्स को गर्म कर लिया एंड बिफोर आप देख सकते हो काफ़ी ज़्यादा हेयर ग्रोथ है। तो यहाँ पे सबसे पहले रिका का प्री वैक्स जेल यूज़ किया जा रहा है जो कि लाइक एलोवेरा जेल की तरह काफ़ी कूलिंग सेंसेशन देता है। अगर आपके पास ये नहीं है तो आप यूज़ कर सकते हो कोई भी टेलकॉम पाउडर, ज़रूरी नहीं है कि यही आपको यूज़ करना है। मैं सच बताऊँ तो पाउडर जब आप लगाओगे ना ज़्यादा अच्छे से वैक्स होता है एज़ कंपेयर टू रिका का प्री वैक्स जेल जो हमें दिया हुआ होता है। सो मैं आपको बोलूँगी सिर्फ आप पाउडर भी यूज़ कर लोगे ना बहुत अच्छे से हो जाएगा। तो इस तरह से बटर नाइफ में आपको क्रीम को लेना है एंड आपको क्या करना है, इस तरह से स्टार्ट करना है। आपको सिक्स पोर्शन में वैक्सिंग करना होता है। ये हो गया फर्स्ट पोर्शन। आपको मैं एक एक करके बताऊंगी कैसे कैसे आपको सेक्शन लेना है, क्योंकि मैंने देखा है बहुत लोग क्या करते हैं सेक्शन भूल जाते हैं कि कौन से हेयर कौन से पार्ट में हमने लगाया था, कौन से पार्ट में नहीं लगाया था। इससे क्या होता है हेयर छूट ही जाते हैं। तो ये सब गलती आपको नहीं करना है। इस तरह से आपको वैक्स क्रीम को लगाना है एंड इसको खींचने के लिए आपको चाहिए वैक्स स्ट्रिप। तो वैक्स स्ट्रिप आपको इस तरह से रखना है एंड अपोजिट डायरेक्शन में, हेयर ग्रोथ के अपोजिट डायरेक्शन में इस तरह से पुल कर देना है। क्रीम लगाना है हेयर के डायरेक्शन में एंड पुल करना है अपोजिट डायरेक्शन में, ये हमेशा याद रखना है। एंड जब भी रिका वैक्स करते हो कभी भी ठंडा मत लगाना, पतला लगाना जो कि काफ़ी पतला सा हो। अगर आप मोटा लगाओगे ना टैनिंग भी नहीं जाएगा, दूसरा जल्दी होता भी नहीं, काफ़ी ज़्यादा खींचना पड़ता है क्लाइंट को, बहुत ज़्यादा रैशेज हो जाते हैं, रेड हो जाता है। सो ये छोटे छोटे टिप्स मैंने आपको दिए हैं। सो बहुत लोग मुझसे पूछते हैं कि मैम ब्राइडल के लिए बेस्ट वैक्स बताओ कौन सा है जो कि अभी हम कर सकते हैं घर पे भी या फिर हमें पार्लर जाके करवाना चाहिए। तो आप आराम से ये वाला जो वैक्स है ना करवा सकते हो, बहुत ही अच्छा मुझे लगा। रिका के मैंने बहुत सारे वैक्स ट्राई किए हुए, लाइक मेरे पास मैंने एलोवेरा यूज़ किया हुआ है, चॉकलेट यूज़ किया है, डार्क चॉकलेट यूज़ किया है, ये फिर मैंने ग्रीन एप्पल यूज़ किया, बट मुझे ये बहुत अच्छा लगा क्योंकि मुझे ऐसा लगता है सर्दियों में ना बहुत अच्छा ये काम कर रहा था एंड ये बहुत आसानी से हेयर को निकाल भी रहा था।
तो मैंने आपको बता दिया कि आ, सारे टिप्स भी मैंने आपको बता दिए कितने दिन पहले आपको करना है ब्राइडल का। बहुत सारे ऐसे ब्राइडल भी आपके पास आएँगे जो बोलेंगे कि हमने wax कभी नहीं कराया है तो क्या हमें ये wax सूट करेगा? तो हाँ आराम से ये wax सबको सूट करता है, इवन सेंसिटिव स्किन को भी सूट करता है। बट जैसा कि मैंने बोला, आप कभी भी क्लाइंट को बोलना कि कब वो एक्सपेरिमेंट ना करे, क्योंकि उनका बहुत बड़ा दिन होता है। अगर मेरे पास कोई क्लाइंट आते हैं ना एंड वो मुझे बोलते हैं कि हमारा ना स्किन बर्न हो जाता है, लाइक मुझे फेस का भी wax कर दो रिका wax से, या फिर मैं फ़र्स्ट टाइम करवा रही हूँ हैंड का एंड मुझे लग रहा है कि उनकी स्किन सेंसिटिव है, तो मैं कभी भी उनका नहीं करती हूँ, मैं उनको रिटर्न कर देती हूँ। तो मैं आपको भी बोलूँगी कि आप कभी रिस्क नहीं लेना। अगर आपको लग रहा है कि क्लाइंट की स्किन सेंसिटिव है एंड फेस पे तो बिल्कुल भी क्लाइंट के मत करना। वन मंथ पहले आप कर देना क्लाइंट के या फिफ्टीन डेज़ पहले, बट कभी भी चार से पाँच दिन पहले ना आप क्लाइंट का रिका wax नहीं करोगे फेस पे। ये वाला wax ना होल बॉडी में होता है, बहुत लोग इसको फेस पे भी करते हैं, बट मैं आपको बिल्कुल भी रिकमेंड नहीं करूँगी। इस wax को आप बिल्कुल घर पे ट्राई नहीं करें फेस पे। ओनली आप हैंड, बैक, लेग, स्टमक करवा सकते हो, मतलब होल बॉडी करवा सकते हो, बट आपको फेस पे नहीं करना है। अगर आप फेस पे करोगे आपका फेस जल जाएगा, मैं पहले ही बता रही हूँ। बट बहुत लोगों का मैंने देखा है, मेरे इंस्टा पे भी मैंने रील्स आते हैं तो मैं देखती हूँ कि बहुत सारी ब्राइडल रहती है जो जिनकी स्किन बर्न हो जाती है, स्किन पील हो जाती है, क्योंकि वो सेम यही वाला wax फेस पे यूज़ करवा लेते हैं। फेस पे ये वाला wax यूज़ नहीं होता है, फेस के लिए अलग से आता है रिका का ब्राज़ीलियन wax, आप वो यूज़ कर सकते हो, अदरवाइज बीन wax आप कर सकते हो। तो यहाँ पे अच्छे से wax होने के बाद ऑयल लगाया जा रहा है। ऑयल के बिना ये वाला wax नहीं हटता, मैं पहले ही बता रही हूँ। एंड आपने देखा सिक्स पोर्शन में कैसे तीन पोर्शन आपको ऊपर में लेना है, तीन पोर्शन नीचे में लेना है। इसी तरह से आपको wax करना है। बहुत ही ईजी होता है लाइक wax करना। इस तरह से आपको लगाना है। आप देख सकते हो मैं कितना पतला यहाँ पे लगवा रही हूँ। आपको बहुत ज़्यादा मोटा नहीं लगाना है, अगर आप लगाओगे ना वो निकलेगा ही नहीं। तो मैं कोशिश करूँगी अभी वेडिंग सीज़न में ना जितना हो सके मैं आपसे पार्लर का वीडियो, मेकअप का वीडियो, हेयर स्टाइल का वीडियो, ड्रैपिंग का वीडियो शेयर करूं। वेडिंग के इस लुक का भी बहुत ज़्यादा रिक्वेस्ट आ रहा है ताकि आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल हो। आपको ना बहुत अच्छे से छोटा छोटा पोर्शन लेके अच्छे से वैक्सिंग करना है। लाइक जैसे यहाँ पे वीडियो में आप देख रहे हो, आपका कभी भी हेयर नहीं रहेगा। मैंने देखा है बहुत लोगों की ना हेयर रह जाते वैक्सिंग करते हैं तो आपको ध्यान रखना है कि तीन पोर्शन ऊपर में लेना है, तीन पोर्शन नीचे में, इस तरह से। एंड जैसा कि मैंने बोला रिका wax में आपको बहुत ज़्यादा फोर्स नहीं लगाना है एंड बहुत ज़्यादा मोटा नहीं देना है। एंड रिका wax में ना थोड़ा सा स्ट्रिप भी ज़्यादा लगता है, आपको ना स्ट्रिप चेंज करते रहना है, एक ही स्ट्रिप से नहीं करना है। तो ये रहा, हो गया दोनों हैंड में ऑयल लगाने के बाद आप क्या करोगे, वाइप्स ले लोगे एंड वाइप्स से अच्छे से क्लीन कर लोगे। इससे क्या होगा, जो भी रेडनेस होता है वो कम हो जाएगा एंड चिपचिपापन थोड़ा लगता है वो भी ठीक हो जाएगा। एंड फाइनल लुक आपके सामने है, आप देख सकते हो काफ़ी अच्छा क्लीन हो गया है। अब मुझसे बहुत लोग पूछेंगे कि मैम वैक्सिंग करवाने के बाद हमें मैनिक्योर कराना चाहिए, पहले कराना चाहिए या हैंड पॉलिशिंग पहले कराना चाहिए या बाद में? सब कुछ बाद में होगा, बस ब्लीच पहले होगा। सो, इसी तरह के और वीडियो देखने के लिए आप ज़रूर कमेंट करें। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, बाय।